तो इस कहानी की सुरुवात में हम एक लड़के को देखते हैं जो एक बड़ का पीछा कर रहा होता है तब ही वो अपने ग्रैंड फादर से उस बड़ को मारने हो कहता है ताकि उनके रात के डिनर का इंतजाम हो सके जिस पर उस बच्चे के ग्रैंड फादर एक हत्यार उठा क पर उस बड़ की तरफ फेकते हैं जिससे ओबर मारा जाता है और उस पहड से नीचे गिरने लगता है लेकिन सही टायम पर वो बच्चा उस बड़ को पक़ड़ लेता है जिसके बाद वो लोग घर पर जाते हैं जहां पर पर्सिवल के ग्रैंड फादर पर्सिवल को उस बड़ को खाने के लिए त्यार करने वो कहते हैं जिस पर पर्सिवल एक जटके में उस बड़ को त्यार कर देता है और वो लोग खुब मज़े से उस बर्ड के मीट को इंजोई करते हैं इसी विच हम उस बर्ड पर एक अजीब तरह का मार्क देखते हैं जो कोई बुरे संकेत की तरफ इसारा कर रहा था और खाना खाने के बाद पर्सिवल अपने ग्रेंड फादर के सा ट्रेनिंग करने लग जाता है जहां पर वो अपने ग्रेंड फादर से फाइट करता है जिसके अद परसिवल के ग्रेंड फादर वहां से बरतंद होने के लिए निकल जाते हैं पर दूसी तरह परसिवल अभी भी अपने उस fight को celebrate कर रहा होता है इस चीविच परसिवल के ग्रेंड फादर को लग रहा होता है कि वो कुछ भूल रहे हैं तब ही उन्हें याद आता है कि पर्सिवल का बड़े काफी करीब आ गया है जिस पर वो सब काम वाम छोड़कर पर्सिवल के पास जाते हैं जो सूसू कर रहा था तब ही ग्रेंट फादर पर्सिवल से पूचते हैं कि कल उसका बड़े है पर इसके बावजूद भी परसिवल अपने बड़े के लिए excited नहीं है जिस पर परसिवल अपने grandfather से कहता है कि उसे पता है कि कल उसका बड़े है और वो कल 16 साल का हो जाएगा जिसका मतलब यह था कि वो कल से beer पी सकता है और परसिवल के ऐसे mind side को देखकर उसके grandfather बहुत हैरान होते है तभी परसिवल के grandfather उसे एक hill के top पर ले जाते है और उसे दुनिया घूमने हो कहते है ताकि परसिवल one piece को ढूड़ सके जिसे परसिवल पूरी दुनिया में बहुत famous हो जाएगा पर परसिवल को इन सब कामों में कोई interest नहीं होता है वो बस अपनी normal life से खुशता जिसके बाद रात में डिनर करते समय परसिवल के grandfather परसिवल को उसके father के बारे में बताते हैं जो 16 साल की age में ही एक adventure बन गए थे इसलिए वो परसिवल को भी एक adventure बनने हो कहते हैं पर परसिवल अपने grandfather की बातों को reject कर देता है क्योंकि वो बस अपनी पूरी life अपने grandfather के साथ बिताना चाहता था फिर डिनर करने के बाद परसिवल mountain के चोटी पर जाता है और तारों को देखने लगता है और सोचे लगता है कि क्या उसे उसके grandfather की बात मान कर दुनिया घूमना चाहिए नहीं लेकिन फिर वो अपने उस plan को drop कर देता है क्योंकि वो अपनी इस life से खुश था क्योंकि उसके grandfather उसके साथ थे और ऐसे ही परसिवल को नीन आ जाती है और जब परसिवल की नीन खुलती है तो उसे एक आदमी दिखाई देता है जो एक उड़ती ही बोट पर सवार था तब ही वो नाइट परसिवल से वर्गिस नाम के एक आदमी के बारे पूसता है जो अपने grandson के साथ रहता था जिस पर परसिवल उस आदमी से कहता है कि वो उसके grandfather है लेकिन आपको उनसे क्या काम है जिस पर वो नाइट परसिवल को बताता है कि वो वर्गिस का दोस्त है क्योंकि वो दोनों एक ही होलिनेट गुरूप में थे जिस पर परसिवल बिना ज़्यादा सवाल जाब किये उस आदमी को उसके grandfather की location के बारे बता देता है जो सबजिया काट रहे थे जिस पर वो नाइट उहां के लिए निकल जाता है और परसिवल उस उड़ती भी board को चेक करने लगता है लेकिन कुस दिरवल परसिवल को एहसास होता है कि उसने कोई गड़वर कर दी है क्योंकि उस उस नाइट पर शक होने लगा था क्योंकि वो नाइट आर्मर और हत्यार के साथ आया था इसलिए वो जल्दी से अपने grandfather की मदद करने के लिए जाता है इसी विच हम वर्गिस को देखते हैं जो सबजया काट रहा होता है तभी वो नाइट वर्गिस को आवाज लगाता है और उस पर एक attack करता है पर वर्गिस सही टैम पर उस attack को dodge कर लेता है और उस नाइट से लडने लगता है जहां पर वो दोनों एक दूसरे को बरावरी की टकर दे रहे होते हैं लेकिन कुछ दिर बाद वो नाइट वर्गिस पर भारी पढ़ने लग जाता है और उसे बुरी तरह घायल कर देता है लेकिन तभी वहाँ पर परसिवल पहुंच जाता है और उस नाइट को उसके ग्रैंड फादर से दूर रहने हो कहता है पर उस नाइट को परसिवल की बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता है और वो परसिवल पर एक अटेक करता है और उसे कहता है कि वो पहले उसके ग्रैंड फादर को जान से मारेगा फिर अगली बारी उसकी है जो सुनकर पर्सिबल को गुसा आ जाता है और वो उस माउंटेन के टुकड़े से उस नाइट पर अटैक करता है पर वो नाइट उस रोक को बड़े असानी से रोक लेता है जो देकर पर्सिबल उस नाइट पर बड़े रोक से अटैक करता है पर उस जिससे वर्गिस की मरने जैसी हलत हो जाती है, साथ यो परसिवल पर भी एक जान लेवा हमला करता है, पर परसिवल अभी भी अपने पैरों पर खड़ा होता है, और उस नाइट को एक पंच मारता है, पर उससे उस नाइट को कुछ नहीं होता है, क्योंकि परसिवल बहुत दोर हो गया था तभी वो नाइट परसीबल पर एक अटेक करके उसे दूर उरा देता है जिससे परसीबल कुछी देर में मरने वाला होता है तभी वर्गिस उस नाइट से पूछता है कि आखिर वो इतने लबे समय बाद उन्हें मारने क्यों आया है जिस पर वो नाइट बतात जिसके नाइट को लगता है कि वर्णिस और पर्सिविल को उसने इतना जादा घाल कर दिया है कि वो जिन्दा नहीं बच पाएंगे इसलेब वोहां से चला जाता है और उसनाइट के जाने के बाद हम देखते हैं कि पर्सिवल वापस से ठीक हो गया था और उसके सारे घाओ भी भर गए थे जो देखकर वर्गिस को कुछ समझ नहीं आता है तभी पर्सिवल अपने ग्रेंट फदर से माफी मागने लगता है क्योंकि उनकी ये अहलत उसी की वज़े से हुई थी जिस पर वर्गिस पर्सिवल को उदास होने से मना करते हैं क्योंकि यही उनकी किस्मत थी तभी वर्गिस पर्सिवल को बताते हैं कि उस नाइट का नाम आइरन साइड है और वो पर्सिवल का फादर है जो सुनकर पर्सिवल बहुत हैरान होता है क्योंकि वर्गिस ने पर्शिवल को बताया था कि उसके फादर की एक एकसिडेंट में देथ हो गई थी। जिस पर वर्गिस पर्शिवल से कहता है कि अगर पर्शिवल पूरी सचय का पता लगाना चाहता है तो उसे आईरन सोट को ढूणना होगा और नाइट्स को बचाना होगा जिसे हो मारने वाला है तभी वर्गिस को खुन की उल्टी होने लगती है क्योंकि उसके पास नहीं बचा था जिसके कुछ दर बाद वर्गिस की ड्रेथ हो जाती है और पर्सिवल अपने ग्रेंड फादर को दपना कर वापी से अपने टूटे हुए घर में कुछ जूड़ने लगता है तब ही उसे एक बॉक्स दिखाई देता है जिसमें कुछ कपड़े थे जो वर्गि दर उतरने के बाद भी वो नीचे नहीं पहुंच पा रहा था पर पर्सिवल हार नहीं मानता है और नीचे उतरना जारी रखता है और कुछ दिर के कोशिश के बाद वो फाइनली नीचे उतरने में काम्याब हो जाता है जहां पर उसे एक जीव दिखाई देता है और पर्सि पर वो जीब परसीवल को एगनोर मार कर वहां से जाने लगता है जिस पर परसीवल उस जीब का पीछा करने लगता है जो देखकर वो जीब वहां से भागने लगता है इसी विच परसीवल को फाइनली कुछ लोग दिखाई देते हैं जो कुछ magic perform करने की कोशिश कर रहे थे जहाँ पर cats हवा में बीना आग के पेपर जला रहा होता है इसलिए cats अपने साथी से भी इसकी practice करने हो कहता है पर cats का साथी इसके लिए मना कर देता है क्योंकि कोई उन्हें नहीं देख रहा था तभी वहाँ पर परसिवल आ जाता है जो उन्हों के magic trick को देख कर बहुत हैरान था तभी परसिवल उन्हें वो magic दुबारा perform करने को कहता है जिस पर Danny magic perform करके दिखाने के बदले परसिवल से कुछ पैसे मांगता है परसिवल अपनी life में पहली बर पैसो के बारे में सुन रहा था इसलिए उसे समझ नहीं आ रहा था कि आकी Danny किस बारे में बात कर रहा है जो देखकर Danny को लगता है कि परसिवल उसे बेब को बनाने की कोशिश कर रहा है इसलिए वो उसे magic दिखाने को त्यार हो जाता है और परसिवल को हवा में उड़ा कर उहां से भाग जाता है जिस पर परसिवल नीचे उतरने की कोशिश करता है पर वो ऐसा नहीं कर पाता है जिस पर Danny के साथ ही Danny को डाटने लगते हैं क्योंकि Danny एक बच्चो को परेशान कर रहा था लेकिन तबी वहाँ पर उनके सामने परसिवल बहुत तेजी के साथ आ जाता है और परसिवल की ऐसी स्पिट देखकर वो लोग बहुत हैरान होते हैं और Danny परसिवल से उसके पहले के बिहेवर के लिए माफी मागने लगता है और परसिवल से पूछता है कि आखिर वो ट्रेवल क्यों कर रहा है जिस पर परसिवल बताता है कि वो आइरन साइट नाम के एक हॉलिनेट को ढून रहा है क्योंकि उसने उसके ग्रेंट फादर को जान से मार दिया था जिस पर वो लोग परसिवल से पूछते हैं कि क्या वो उस हॉलिनेट से अपना बला लेना चाहता है जिस पर परसिवल कहता है कि उसे नहीं पता कि वो उस हॉलिनेट से बला लेना चाहता है या नहीं क्योंकि वो उसके फादर है जो जानकर वो लोग बहुत हरान होते हैं और पर्सिवल से कहते हैं कि वो लोग एक विलज में जा रहे हैं जहांपर सैल से उन्हें उस हॉली नेट के बारे में कुछ पता चल जाए जिस पर पर्सिवल उन लोगों से उसे भी उनके साथ ले चलने हो कहता है जिस पर डैनी मान जाता है पर इसके बदले वो पर्सिवल से एक ट्रिक करके दिखाने हो कहता है जहांपर वो लोग पर्सिवल को एक बहुत आरो देते हैं और उसे एक टार्गेट को हिट करने हो कहते हैं पर पर्सिवल गलती से डैनी को गंजा कर देता है पर इसके बावजूद भी वो लोग परसिवल को उनके साथ ले जाते हैं जहांपर परसिवल उन लोगों से उनके बारें पूसता है जहांपर डैनी बताता है कि उन लोग का सपना है कि वो सभी हॉलिनेट बनना चाहते हैं इसी बिच उनके पास कुछ लोग आते हैं जो उन लोगों से किसी हॉली नेट को बुलाने हो कहते हैं क्योंकि एक वुल्फ ने उनके विलेज पर अटेक कर दिया था जो सुनका डैनी उनसे कहता है कि उन्हें एक छोटे से वुल्फ के लिए किसी हॉली नेट की जुरत नहीं है क्योंकि वो खुद उसे समाल लेगा और बदले में वो उन विलेज के लोगों से बस खाने और रहने के लिए कुछ जगह मांगता है जिस पर वो गाउवाले त्यार हो जाते हैं और डैनी अपने साथियों के साथ मिलकर उस वुल्फ से निपटने जाता है और उस पर कुछ तीरों से अटेक करने लगता है लेकिन वो सारे तीर उल्टा पर्षिवल को ही इट कर जाते हैं क्योंकि पर्षिवल का निसाना बहुत बेकार था और यह मुखका देखकर वो उल्फ पर्षिवल पर अटेक कर देता है लेकिन साइट टैम पर डैनी बीच में आकर पर्सिवल को बचा लेता है पर तब ही वो मोह्टर फिर से उन पर अटेक कर देता है जिस पर पर्सिवल उस वुल्फ के अटेक को अपने हाथों से रोक लेता है और बड़ी असानी से उस वुल्फ को हरा देता है और परसिवल की ऐसी पावर देखकर वो लोग बहुत हरान होते हैं इसी बिच हम देखते हैं कि उस वुल पर भी वही मार्क होता है जिसे हमने सुरुवात में एक बढ़ के उपर देखा था साथी वहाँ पर वो जी भी मौजूद होता है जिसे परसिवल अपने सफर के सुरुवात में मिला था इसी बिच हम एक आदमी को देखते हैं जो अपने एक जादूई मीरर में परसिवल को देख रहा होता है और वो परसिवल की पावर से बहुत इमपरेस होता है इसलिए वो एकमार पर्सिवल से face to face मिलने का फैसला करता है इसी वीच हम डैनी को देखते हैं जिसकी कैट पटी कर रहा होता है तबी डैनी कैट से पर्सिवल के बारे पूछता है जिस पर कैट बताता है कि अलबा उसे नहलाने ले गई है और नहाने से वापिस आने के बाद वो सभी लोग उस वुल्फ के मरने की खुशी में पाटी करते हैं जहां पर्सिवल सभी से आईरन सैट के बारे पूछने लगता है लेकिन किसी को भी आईरन सैट के बारे में कुछ नहीं पता था तब ही वहाँ पर Black Knight आ जाता है जो Percival को बताता है कि वो Iron Side को जानता है साथ यो Percival को जिन्दा दे कर बहुत हैरान था क्योंकि उसे खबर मिली थी कि Iron Side ने वर्गिस और Percival को मार दिया है जिस पर Percival Black Knight से Iron Side के बारे पूचता है पर Black Knight Percival को कुछ भी बताने से मना कर देता है और उसे उसे लड़ने को कहता है जिस पर Percival Black Knight से लड़ने लगता है और उसे कहता है कि अगर वो ये लड़ाय जीत गया तो Black Knight उसे Iron Side के बारे में बताएगा जिस पर Black Knight कहता है कि अगर वो ये लड़ाय जीत गया तो Percival को जिंदगी पर उसका गुलाम बनकर रहना होगा जिस पर Percival मान जाता है और उनके पिछ लड़ा शुरू हो जाती है तब भिए वो Black Knight Percival को पकड़ लेता है और उसे magic यूज़ करने वो कहता है क्योंकि Black Knight को मज़ा नहीं आ रहा था जो उस विलेज के लोग उसे देखा नहीं जाता है लेकिन वो लोग इसमें कुछ नहीं कर सकते थे क्योंकि वो उस ब्लैक नैट का मुकाबला नहीं कर सकते थे तभी एक लड़का पर्सिबल को उसका मैजिक पावर यूज करने हो कहता है जिस पर पर्शिबल की बोडी चमकने लगती है और पेल काफी दूर उड़ जाता है जो देखकर पेल काफी शौक था कि पर्शिबल मैजिक पावर कैसी उस कर सकता है क्योंकि पर्शिबल ने उसे कहा था कि वो मैजिक का इस्तेमाल नहीं कर सकता है वहीं दूसरी तरफ पर्शिवल खुद भी अपने हातों से निकल रही रोश्णी को देकर कापी ज़रा घबरा जाता है क्योंकि उसे लग रहा था कि उसके हातों में आग लग गई है इसलिए पर्शिवल उस आग को बुझाने की कोशिश करने लगता है जिसमें पर्शिवल का हाथ गलती से पैल पर लग जाता है जिससे पैल काफी दूर जाकर गिरता है जो दिखकर पर्शिवल के दोस्त से समझाते हैं कि वो आग और कुछ नहीं पर्शिवल का ही मैजिक है जिसका इस्तेमाल वो पेल से अपना रिवाइज लेने के लिए कर सकता था जो सुनकर परसिवल वापस से थोड़ा सा सांथ होता है इस चीविच पेल वापस अपने पैडों पर खड़ा हो जाता है और वो अब समझ गया था कि परसिवल के पास अब उसे लड़ने की ताकत आ चुकी है इसलिए पेल थोड़ा सा सीरेस होने का फैसला करता है क्योंकि उसे नहीं पता था कि आखिर परसिवल के पास किस टैप का मैजिक मौझूद था जिसके बद पेल परसिवल पर अपने फायर बॉल से अटेक करता है जिस पर परसिवल जम करके फैल के उस अटेक को डॉज कर लेता है और पेल पर हमला करने की कोशिश करता है पर तब यो फायर बॉल वापस से परसिवल पर हमला करने आ जाता है और पर्सिबल के पीछे पर जाता है क्योंकि पर्सिबल के पास उस fireball को freely control करने की ताकट मुझूद थी जिस पर्सिबल को पर पर हमला करने का कोई मौका नहीं मिल रहा था क्योंकि पर्सिबल उस fireball से बचने में काफ़ी ज़रा बिजी हो गया था तभी परसिबल को एक आईडिया आता है और वो तेरी से पेल के पीछे पहुँच जाता है जिस पर पेल एक वार फिर से परसिबल अपर अपने फायर बॉल से अटैक करता है लेकिन इस पर पर्शिबल उस fireball को अपने magic से destroy कर देता है जिस से उस fireball के 6 टुकडे हो जाते हैं पर तभी पेल अपने fireball के उन टुकडों का इस्तेमाल करके पर्शिबल पर हमला करता है जिस पर पर्शिबल की body जलने लगती है और पेल की fireball तब तक जलती रहती थी जब तक कि उसका operant पूरी तरह से जलकर राक में न वदल जाए जिस पर पेल परसिबल को हार मान कर उसके सामने सरंडर करने को कहता है पर इतनी बुरी हालत में होने के बावजूद भी परसिबल पेल के सामने सरंडर करने से मना कर देता है और अपनी पूरी बोड़ी को अपने मैजिक से कवर करके खुद को उस आग से जलने से बचाने की कोशिश करने लगता है जो देखकर पेल परसिबल से काफी ज़दा इंप्रेस होता है क्योंकि परसिबल को उसका मैजिक अनलोक किये बस कुछी समय हुआ था लेकिन इसके बावजूद भी परसिबल का उसके मैजिक के ऊपर काफी ज़दा अच्छा कंट्रोल था पर अब तक काफी ज़दा देर हो चुकी थी क्योंकि पेल की आखी वएजए से परसिबल की बोड़ी काफी हद तक जल चुकी थी इसलिए पेल परसिबल को एक आखरी बार उसके सामने शरेंडर करने का ओफर देता है पर परसिवल पेल के उस offer को reject कर देता है और अपनी जिर पर अड़ा रहता है तब ही हम देखते हैं कि परसिवल अपने magic की मदद से अपने छोटे छोटे miniature form में बन कर उनसे पेल पर हमला करवा देता है और परसिवल के छोटी कौपी छोटे होने के बावजुद भी काफिजना powerful थी जो पेल को overpower करके उससे उसके magic को deactivate करवा देते हैं जिससे परसिवल उस आख से आजाद हो जाता है पर क्योंकि परसिवल की बाड़ी पेल की आख की वज़े से काफिजना जल गई थी इसलिए पेल को यकिन था कि परसिवल जरूर मारा जाएगा पर तभी पेल की आखे खुली की खुली रह जाती है क्योंकि पेल की आँकों के सामने ही पर्सिवल की बोड़ी अपने आप हील होना शुरू हो गई थी जो देखकर पेल काफिजरा शौक था क्योंकि उसने आज से पहले ऐसा कोई मैजिक नहीं देखा था जो उसके यूजर की बोड़ी को हील भी कर सकता था इसलिए पेल ये जाने के लिए काफिजरा एक्साइटेड होने लगता है कि आकिर पर्सिवल के पास किस तरह का मैजिक मौजूद है तभी पेल को एहसास होता है कि साय से पर्सिवल के पास लेजंडरी हीरो रैंक का मैजिक मौजूद है जो कि काफी ज़रा rare type के magic हुआ करते हैं जिने एक लाख में से सिर्फ एक ही आदमी जागा पाता है जो जानकर पेल को इस बात पर यकीन हो जाता है कि परसिवल जरूर उन four nights of apocalypse में से एक night है और पेल को ये भी बात पता होती है कि अगर दूसरे night को जब परसिवल के magic type के बारे पता चलेगा तो वो लोग परसिवल को पकड़ने जरूर आएंगे लेकिन पेल खुद परसिवल को पकड़ना चाहता था और पेल जब ये सब सोसी रह होता है तभी परसिवल पेल को एक जोड़दार मुक्का मारता है जिससे पेल काफी दूर जाकर गिरता है जो देखकर पेल परसिवल की काफी जात तारीफ करता है क्योंकि एक new magic user होने के बावजूद भी परसिवल का उसके magic के उपर काफी ज़़दा advance control था और पेल से अपनी दारीफ सुनकर परसिवल थोड़ा सर्माने लगता है पर तभी पेल परसिवल से कहता है कि भले ही परसिवल के पास एक unique magic टैप मुझूद क्यों न हो पर इसके बावजूद भी परसिवल उसे नहीं हरा सकता है क्योंकि उसके पास काफी ज़़दा experience है जो कहने के साथी पेल सिर्फ अपनी आधी ताकत का यूज़ करके खुद को उन सभी छोटे परसिवल के कलोन से आजाद करवा लेता है और परसिवल की तरब अपनी फुल पावर के साथ हमला करने के लिए आगे बढ़ने लगता है जो देखकर डैनी बीच में परसिवल की मरत करने आ जाता है और अपने फ्रोटिंग मैजिक का यूज़ करके पेल को हवा में उड़ा देता है क्योंकि डैनी जानता था कि परसिवल अभी एक फुल पावर नाइट का सामना करने जिना ताकतवर नहीं है इसलिए डैनी पेल का ध्यान भटकाने का फैसला करता है ताकि परसिवल को उहां से भागने के लिए थोड़ा सा समय मिल सके पर परसिवल उहां से भागने से साफ इंकार कर देता है क्योंकि परसिवल पेल से आरन साइड का पता पूछना चाहता था इसी बिच पेल का दिमाग खराब होने लगता है और वो अपनी काफी सारी पावर को एक साथ रिलिस कर देता है जिससे उहां पर एक बड़ा फायरवल क्रियेट हो जाता है और डैनी उस अटेक से घायल हो जाता है जो देखकर पेल को तुना दुख होता है क्योंकि उएक इमांदार नाइट था जो आम लोगों को चोट नहीं पहुचाता था लेकिन डैनी ने उसके और परसिवल के लड़ाई के बीच में आकर कापी बड़ी गलती कर दी थी इसलिए उसके पास डैनी पर अटेक करने के अलबा और कोई चारा नहीं था जिसके और पेल डैनी और परसिवल को मारने के लिए उनकी तरह बढ़ने लगता है पर तभी उनके बीच वही क्रियेचर आ जाता है जिसे पर्सिवल की मुलाकात यहां आने से पहले हुई थी और उस क्रियेचर को वहाँ पर देखकर पेल भी थुदा कनफ्यूज हो जाता है तभी वो क्रियेचर अपनी पॉकेट से एक स्टोन निकालता है जिसकी मज़े से पर क्रियेचर पर्सिवल को ऐसा करने से मना करता है क्योंकि यह काफी बड़ी बेवकुपी थी क्योंकि पेल उस विलेज में पर्सिवल को ढूंटे हुए ही उहां पर आया था इसलिए अब जब पर्सिवल उहां मौजुद नहीं था तो इसका मतलब यह था कि पेल जल्दी उस इविल किंग के लिए काम करता है जो कि इविल किंग के कुछ खास नाइट में से एक था जिनका काम पॉर नाइट्स ऑप अपॉकॉलिस को ढूंड कर मिटा जेने का था साथी वो फॉक्स डैनी को बताता है कि असल में उसे फ्यूचर से पास में भेजा गया है ताकि वो सिर्फ पर्सिवल को ही ढूड़ने में काम्याब हो पाया था जो कि देथ नाइट था इसी दुरान हम हॉली नाइट के बेस का सीन देखते हैं जहां पर सभी नाइट इखटा हुए थे ताकि वो लोग एक दुसरे के साथ फोर नाइट्स ओप अपोगलिस के ऊपर इखटा की गई सारी इंफॉर्मेशन को सेर कर सके इसी दुरान हाँ पर पेल भी आ जाता है और वो लोग अपनी मीटिंग स्टार्ट कर देते हैं जहां पर हमें पता चलता है कि असल में किंग और्थर ने अपने फोर नाइट्स ओप अपोगलिस ही खोज कई सालों पहले ही शुरू कर मैजिक मौझूद था वहीं दूसरे नाइट ओप अपोगलिस के आखों के अंदर हॉली नैस और हैल की पावर मौझूद थी वहीं एक नाइट ओप अपोगलिस के बाल पत्ते के शेप के थे जो सुनकर आइरन साइड समझ जाता है कि वो आकरी नाइट ओप अपोगलिस जर जो आइरन साइड को उसका काम ठीक से ना करने के लिए डाट रहा होता है जिस पर आइरन साइड अपनी तलवार निकाल कर पेल को धंकी देता है कि अगर उसने एक पल में उसका रास्ता नहीं छोड़ा तो वो से जान से मार देगा पर पेल को एरन साइड की धंकी से कोई ड करना चाहिए क्योंकि पर्सिवल के अंदर काफी तरह टैलेंट मौझूद है जिससे पेल वेस्ट उन्हें देना नहीं चाहता था और अगर उन्होंने पर्सिवल को हॉली नैट में सामिल कर लिया तो इससे उनकी फोर्स पहले से काफी तरह पाउरफुल बन जाएगी साथी प पर्सिवल को पुरा होने से किसी भी तरह रोकना था वहीं दूसी तब पर्सिवल को भी फोक्स से उस पर्सिवल के बारें पता चलता है पर पर्सिवल को सुनने के बावजुद भी पर्सिवल को जादा फरक नहीं पड़ता है क्योंकि पर्सिवल को गलत पूरूफ करने के लिए पर्सिवल को बस इस दुनिया को डिस्ट्रॉइ नहीं करना था पर फॉक्स को पता था कि प्रफेसी को इतनी असानी से चेन नहीं किया जा सकता है इसलिए पर्सिवल को उसके साथ चलने हो कहता है पर पर्सिवल उस फॉक्स के साथ जाना नहीं चाहता था क्यूंकि वो साइड को ढूनना चाहता था जिस पर वो फॉक्स पर्सिवल को बताता है कि आयरन साइड और दूसरे सभी नाइट्स कैमलोट में मुझूद है जो सुनकर डैनी को लगता है कि वो फॉक्स जूट बोल रहा है क्योंकि कैमलोट 16 सल पहले डिस्ट्रॉय हो गया था जिस पर वो योनस किंडम का नम सुनते ही पर्सिवल एक दम से उस फॉक्स जाने को त्यार हो जाता है और वो लोग अपनी जर्नी स्टार्ट कर देते हैं जहां पर रास्ते में पर्सिवल को भूक लगने लगती है इसलिए वो रुक कर किसी चीज का सिकार करने का फैसला करता है पर डैन पर्सिवल को एक अजीब सी जगह दिखाई देती है इसलिए वो उस जगह को चेक करने चला जाता है तब ही हम डैनी को देखते हैं जिसका एरो गलती से एक जाइंट नन को लग जाता है जिस पर डैनी उसे माफी मांगता है जिस पर उस जाइंट डैनी को माफ कर देती है क् पर दो फैरी जो उन्हें बताती है कि पर्षिवल गलती से ऐशी जगह चला गया है जहां पर एक खतरनाक आदमी रहता था इसी विच हम देखते हैं कि पर्षिवल एक कैद फैरी की एक जगह से भागने मनत करता है पर तभी को पीछे से आकर पर्षिवल को बहुत कर देता है इसी हेबराइटिस नाम का एक साइंटिस था जिसे जिन्दा चीजों पर एक्सपेरिमेंट करके उन्हें मारने में कापी जरा मजा आता था और इस बार उसका सिकार परसिवल था जिसके साथ यह पार्ट यही पर खत्म हो जाता है तो इस पार्ट की सुरुवात में हम देखते हैं जो उस جाइंट धन के साथ अभी पूरे जंगल में परसिवल को ढूंड रहा होता है लेकिन काफी देर तक ढूनने के बाद भी उन्हें परसिवल कहीं नहीं मिल रहा होता है, जिस पर वो दोनों फैरिज डैनि को परसिवल को ढूंनने की उमीद छोड़ देने को कहते है क्योंकि उन्हें लग रहा था कि अब तक मैड हरवल ने पर्सिवल को पकड़ लिया होगा इसलिए वो लोग अपनी छानवीन को और ज़दा तेज कर देते हैं ताकि वो पर्सिवल को कुछ भी होने से पहले ढूंड सके इसी भीच हम पर्सिवल को देखते हैं जिसकी नींद एक कमरे में खुलती है जहाँ पर एक चेर से बंधा होता है और उसके सारे कपड़े भी गयव होते हैं जो देकर पर्सिवल समझ जाता है कि वो किसी बड़ी मुसीवत हैं फस गया है तब ही वहाँ पर मैड हरवल भी आ जाता है जिसका नाम मेशन था और मेशन पर्सिवल को इतनी जल्दी होश में आता देखकर काफी जड़ा हरान होता है क्योंकि मेशन ने जो सिरम पर्सिवल को दिया था उससे पर्सिवल कम से कम 10 घंटों तक भी उस रहना चाहिए था जो देखकर मेशन काफी जड़ा इंप्रेस होता है और पर्सिवल पर अपने दूसरे एक्सपेरिमेंट को पर्फॉर्म करने का फैसला करता है जिस पर पर्सिवल मेशन से कहता है कि वो उसके साथ जो चाहे वो कर सकता है पर इससे पहले पर्सिवल मेशन से उसके कपड़े वापस देने हो कहता है क्योंकि बीना कपड़ों के पर्सिवल को सरम आ रही थी उपर से उसका हेलमेट और केप उसके डैड की दियो ही आखरी निसानी थी जिस पर मेशन पर्शिवल से कहता है क्योंकि पर्शिवल के कपड़े काफी तरह गंदे और फटे हुए थे इसलिए उसने उन सभी कपड़ों को जला दिया जो सुनकर परसिवल थोड़ा दुखी हो जाता है पर मेशन परसिवल को बताता है कि उसने परसिवल के हैलमेट और केप को नहीं जलाया है क्योंकि वो दोनों चीजे मैजिकल आइटम से बनी हुई थी इसलिए Mason बाद में Percival को वो आपस लोटाने का वादा करता है पर इससे पहले Mason Percival पर कई सारे एक्सपेरिमेंट करना चाहता था क्योंकि उसने आज से पहले Percival जैसा एक्सपेरिमेंट मोडल नहीं देखा था जो कहने के साथ ही Mason Percival पर अपने एक और सिरम का यूज़ करता है और वहाँ पर एक घंटे बाद आने का फैसला करता है क्योंकि उस सिरम का असर होने में लगभग एक घंटे का समय लगता था पर उस सिरम को देने के कुछ सेकंड के अंदर ही Percival के बाल अचनक से कई मीटर लंबे हो जाते है जो देखकर Percival को काफी गुसा आ रहा होता है क्योंकि वो अपना हेलमेंट नहीं पहन सकता था पर मेशन का ध्यान इस बात पर होता है कि आखिर वो इस सिरम का यूज़ करके प्लांस वो कैसे जल्दी उगा सकता था क्योंकि उसका सिरम काफी हत्यक सही काम कर रहा था जिस पर Percival मेशन को बुरा भला कहने लगता है क्योंकि Percival को लग रहा था कि मेशन एक बुरा आदमी है जो उस फैरी के साथ भी यही सारे एक्स्पेरिमेंट कर रहा था जिसकी जान Percival ने बचाई थी पर मेशन Percival को बताता है कि वो उसे गलस समझ रहा है क्योंकि उस फैरी ने असल में उस पर पहले हमला किया था इसलिए मेशन ने उस फैरी को मज़ा चाखाने के लिए उसे बान दिया था जो सुनकर Percival को लगता है कि साथ से वो मेशन के बारे में जैसा सोच रहा था वो वैसा आदमी नहीं है पर इसके बाबजूद भी Percival मेशन को उसकी परसनेलिटी और हरकतों को सुधारनेों कहता है क्योंकि उसकी वज़े से दूसरे लोगों को काफी ज़्या दिक्कत होती है जो सुनकर मेशन को अपनी बड़ी बहन की याद आ जाती है क्योंकि वो भी मेशन से यही बात कहा करती थी और मेशन की सिस्टर कोई और नहीं बलकि वही जैंट नन होती है और वो लोग अभी एक बड़े से ट्री मॉंस्टर से बच के भाग रहे होते है तभी डैन उस मॉंस्टर से बचने के लिए एक पहाड पर चड़ने लगता है जो देखकर वो दोनों फैरिज मेशन को गाले देने लगते है क्योंकि उस फोरेश के अंदर उस टैप के मूटेट मॉंस्टर मेशन की वज़े से क्रियेट हुए थे जो सुनकर उस जाइंट नन को गुस्ता आने लगता है क्योंकि जाइंट नन जानती थी कि उसका भाई कभी भी ऐसी हरकत नहीं कर सकता है इसी दोने हम परसिबल को देखते है जो मेशन को समझाने की कोशिश कर रहा होता है कि उसे काफी जरूरी काम है इसलिए वह उसे जाने दे जिस पर मेशन परसिबल को छोड़ने के लिए त्यार हो जाता है पर इससे पहले मेशन परसिबल पर अपने सारे एक्सपेरिमेंट खत्म करना चाहता था क्योंकि ये उसकी रिसर्च के लिए काफीज रहा है इंपोटेंट था इसलिए मेशन परसिबल को सांती से उसके एक्सपेरिमेंट में उसका साथ देने हो कहता है नहीं तो हो सकता था कि सिरम के ओवर्डोस से परसिबल की जान चली जाए जिस पर परसिबल कन्फ्यूज होता है कि आखिर जब मेशन सची में लोगों की मददी करना चाहता है तो आखिर हुआ इस तरह का तरीका क्यों आज मारा है जिस पर मेशन परसिबल को इसका जवाब देने के लिए पीछे मुड़ता है पर मेशन देखता है कि पर्सिबल उहां नहीं होता है क्योंकि पर्सिबल ने खुद को उन रसियों से आजाद कर लिया था और वो अपना हेलमेट और केप पेहन कर उहां से निकलनी की त्यारी में होता है क्योंकि पर्सिबल काफी ज़रा जल्दी में था Purcival को बिना मारे उसे वही पर रोकने का फैसला करता है पर Purcival Mason के ऐटेक को रोक लेता है और से कहता है कि अगर Mason चाहे तो Purcival उसकी प्रॉबलम को solve करने में उसकी मनद कर सकता है पर मेशन किसी अंजान आदमी से कोई मदद नहीं लेना चाहता था क्योंकि उसे बस अपने एक्सपेरिमेंट के लिए एक गुनिया पीक चाहिए थी ताकि वो अपने रिसर्च को पूरा करके गौर को बचा सके इसलिए मेशन पर्शिवल पर अटेक करना जारी रखता है और उसे ओवर पावर कर देता है जिससे पर्शिवल नीचे गिर जाता है और मेशन पर्शिवल को वाड़ने के बारे में सोचने लगता है पर तभी Persifal का helmet उड़कर सीधे Mेsion के मुष पर लगता है जिससे Mेsion पीछे उड़ जाता है और उस table पर जा कर गिरता है जिस पर हो experiment कर रहा था जिससे Mेsion का वह drug गिर कर destroy होने वाला होता है जिससे Mेsion ने काफी लंबे समय के research के बाद त्यार किया था पर परसिबल उस ड्रग को गिरने से बचा लेता है और परसिबल के हाथ में उस ड्रग को देखकर मेशन काफी जरा डर जाता है और परसिबल को उस ड्रग के बदले छोड़ने के लिए तियार हो जाता है और परसिबल को बस चुप चाप उस ड्रग को उसे वापस देने देने को कहता है तभी परसिबल को याद आता है कि मेशन को अभी भी उस ड्रग को टेस्ट करना बांकी है इसलिए परसिबल खुद वह ड्रग पी लेता है जो देखकर मेशन काफी जाटा शौक होता है क्योंकि परसिबल ने जानते हुए भी उस ड्रग को पी लिया था कि उससे जान जा सकती थी तभी परसिवल को काफी चाथ धर्द होने लगता है और वो जमीन पर गिर जाता है जो देखकर मेशन को लगता है कि उसका एक्सपेरिमेंट एक वार फिर से फेल हो गया है पर तभी परसिवल वापस अपने पैरों पर खड़ा हो जाता है और उस ड्रक की वज़े से परसिवल पहले से काफी चरा एनरजेटिक मैसूस कर रहा था और परसिवल उस घर से बाहर जाकर जोर्दों से चिलाने लगता है जो आवाज वो जाइंट नेर और डैनी भी सुन पाते हैं जिससे वो समझ जाते हैं कि परसिवल बिलुकुल ठीक है और वो लोग उस आवाज की दिसा म बढ़ने लगते हैं इसी बिछ में परसिवल से पूछता है कि आखिर अजिके किसी हिचकीarner को कैसे पी लिया क्योंकि इसे उसकी जान भी जा सकती थी जिस पर परसिबल मेसन से कहता है कि वो बस मेसन की मनद करना चाहता था। क्योंकि परसिबल समझ गया था कि मेसन ये सब जौर्ज फोरेश को बचाने के लिए कर रहा है। और वैसे भी उष ड्रग को पीने के बाद भी उसके हाथ पर बिल्कुल सही सलामत थे। इसलिए परसिवल मेशन को उसकी चिंता बंद करने हो कहता है, तब ही मेशन भी अचानक से उस ड्रग को पी लेता है, जिससे उसकी बोडी में काफी ज़़ा दर्द होने लगता है, और मेशन वही पर बेहुस हो जाता है, तब ही वहाँ पर परसिवल के साथ ही उन्हें मास्टर की कहानी दोहराने लगता है, जहां पर हमें पता चलता है कि मेशन के मास्टर का नाम ओडो था, जो कि जौर्ज फोरेश्ट में ही रहते थे, और वहाँ पर अपनी रिसर्च करने के लिए हर्ब्स कलेक्ट हिया करते थे, इसी दोरन ओडो की मुलाकात कुछ फैरिस स को अपने साथ पालने लगता है, और उन्हें मेडिसिन के बारे में सिखाता है, लेकिन इसके कुछ सालों बाद ओडो आचानक से कहीं पर गयव हो जाता है, जिसके बाद ओडो की मुलाकात किसी से नहीं होती है, इसलिए मेशन इस फोरेश्ट को बचाना चाता था, क्योंकि ये फोरेश्ट उसके मास्टर की आखरी निशानी थी, तभी मेशन वापस से होश में आ जाता है, और जल्दी से अपनी ड्रक को पूरे फोरेश्ट में फेला कर उस फोरेश्ट को बचाने के बारे में सोचने लगता है, इसी दोरन हम उसी फैरी को देखते हैं, जिसे परसि करता है, कि मेशन उनकी मनद करने की कोशिश कर रहा है, पर इससे पहले कि वो लोग उन फैरीश्ट को समझा पाते, एक परपल फोग पूरे गौर्थ फोरेश्ट को कवर करने लगती है, जिससे उस फोरेश्ट में मजूद सभी क्रियेचर मरने लगते हैं, जो देखकर मेश से मेशन उस पूरे फोरेश्ट को डिश्ट्रॉय होने से बचा लेता है, जो देखकर वो सभी फैरीश्ट भी काफी द्रा खुश होते हैं, और मेशन उन सभी से अपनी अब तक की की गई सभी गलतियों के लिए माफी मांगता है, तभी फोक्स मेशन से पूचता है कि आकिर जरूर किसी आदमी का हाथ है, तभी हम एक अजीब से क्रियेचर को एक केप से बाहर आते हुए देख पाते हैं, जो कि असल में ओडो था, जिस पर मेशन ओडो के पास जाने की कोशिश करता है, क्योंकि वो ओडो को बचाना चाहता था, पर मेशन की सिस्टर उसे रोक लेती जो देखकर मेशन की सिस्टर मेशन को बचाने की कोशिश करती है, जिस पर ओडो मेशन की सिस्टर पर अपने पॉजन बिरिस से अटैक करता है, जिससे उसकी बोडी काफी हद तक जल जाती है, और हम समझ पाते हैं कि ओडो की इस हालत के पीछे उसी फैरी का हाथ होता है, ज इसके साथ यह पार्ट यही पर खत्म हो जाता है।